तो सबसे पहले हम बात करेंगे dixon Technology के बारे में। अगर हम आज के दिन की परफॉर्मेंस की बात करें तो फिर से स्टॉक में हमें बहुत ही शानदार तेजी देखने को मिला, चार सौ चार परसेंट की तेजी। और इस तेजी को हम शानदार धमाकेदार इसलिए कंसिडर करके चलेंगे क्योंकि ऑलरेडी देखा जाए स्टॉक पिछले कुछ दिनों से एक बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस दिया है। जैसे कि पिछले पांच दिनों की बात करें तो लगभग टेन परसेंट की तेजी, सिक्स मंथ में लगभग फिफ्टी परसेंट, साल भर की बात करें तो पौने दो सौ परसेंट और पांच साल में पंद्रह सौ साढ़े पंद्रह सौ परसेंट की तेजी। और उसी के साथ साथ स्टॉक अपने एकदम all time life time high पे और इतने टॉप पे होने के बाद भी, इतने कमाल के प्रॉफिट बना के देने के बाद भी अगर स्टॉक में इस प्रकार के एक दिन में चार परसेंट पांच परसेंट की तेजी आते हैं तो ऑब्वियसली हम उस तेजी को तो एक शानदार तेजी के हिसाब से कंसिडर करके चलेंगे। सो dixon Technology की बात करें तो रेगुलर बेसिस पे, डेली बेसिस पे dixon Technology में जो एक तरफा तेजी आ रहा है, सो इसके पीछे का रीजन क्या और उसी के साथ साथ क्या ये तेजी, क्या ये मोमेंटम आगे भी कंटिन्यू रहने वाला है। और उसके बाद अभी तो आठ हजार के आसपास स्टॉक ने अपने आप को टच किया, तो क्या इसके बाद अभी नौ हजार, क्या ये स्टॉक फिर से पांच डिजिट में, या क्या ये स्टॉक अभी दस हजार तक भी हमें जाते देखने को मिलेगा? तो उस पॉइंट के ऊपर भी हम आगे जरूर आएंगे। बट उससे पहले जो dixon Technology पर रेगुलर बेसिस पे तेजी देखने को मिल रही है, एक तरफा तेजी, बाजार में तेजी हो या मंदी हो, तो इस एक तरफा तेजी के पीछे का रीजन क्या है? तो रीजन बहुत बार बहुत मल्टीप्लाई टाइम में कवर कर चुका हूँ। जब ये स्टॉक दो हज़ार आठ सौ पे थे, जब ये स्टॉक तीन हज़ार आठ सौ पे गए, साढ़े तीन हजार पे गए, चार हजार, साढ़े चार हजार या फिर यहाँ तक कि पांच हजार पे गए, तब भी सेम स्टेटमेंट कहा था कि भाई किसने ये छह हजार दो सौ पचास पे बाय किया इस लेवल पे, टॉप पे, अगर आप होल्ड करने के रेडी हो तो आज जो आपको टॉप नजर आ रहे हैं, कुछ साल बाद देखोगे ये छह हजार दो सौ पचास का आपको साढ़े बारह पंद्रह हजार तक भी आपको जाते देखने को मिल जाएगा, क्योंकि कंपनी के बिजनेस के अंदर इतना कमाल के पोटेंशियल हमें देखने को मिल जाता है। और खास करके ये ब्रेकआउट के बाद जो स्टॉक में एक तरफा तेजी आया, छह हजार के लेवल को ब्रेक करने के बाद जो स्टॉक आज आठ हजार पे है, जितने कमाल के रैली शॉर्ट टाइम में देखने को मिला, इसके पीछे का रीजन है कि भाई कंपनी के बिजनेस और कुछ लगातार पॉजिटिव कमेंट्री। सो हाल ही में आपने देखा होगा कंपनी के जब हमें क्वार्टर थ्री के नंबर देखने को मिला था, उसके बाद मैनेजमेंट ने कुछ इंपॉर्टेंट गाइडेंस दिया था, जो कि आप देख सकते हो कि Dixon Technology nearly fifty percent revenue growth आपको देखने को मिल सकता है इसी कैलेंडर ईयर में, जब ये साल नया शुरुआत होता कि दो हज़ार चौबीस में कंपनी फिफ्टी परसेंट के रेवेन्यू ग्रोथ दिखा सकता है। तो ऑब्वियसली ये तो बहुत ही कमाल की न्यूज है। उसी के साथ साथ एक हफ्ते पहले हमने एक और कमाल की न्यूज को कवर किया था, जो कि सेम मैनेजमेंट के कंपनी के मैनेजमेंट के साइड से ही थे कि dixon Technology का लार्जेस्ट ऑर्डर बुक बन चुका है कौन से सेगमेंट में, ये मोबाइल सेगमेंट में, जो कि ये सबसे बड़ा हाईलाइट है। जो स्टॉक में एक तरफा तेजी आ रहा है ना, आपको कोई बोलेगा अरे भाई ये टेक्निकल ब्रेकआउट हो, ये अरे टेक्निकल ब्रेकआउट ब्रेकडाउन कब होता है, कंपनी के फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है ना, तो अल्टीमेटली सारे लेवल ब्रेक हो ही जाता है। तो कंपनी के जो मोबाइल सेगमेंट है उसमें कंपनी की लार्जेस्ट ऑर्डर बुक बन चुकी है और ये कंपनी के सबसे बड़ा मेन पिलर है। अगर मोबाइल सेगमेंट अगर लगातार अच्छा करता रहे तो डेफिनेटली स्टॉक इसी तरह से भागता रहेगा। उसी के साथ साथ कंपनी ने और इंपॉर्टेंट चीजें कहा कि भाई आईटी हार्डवेयर में उनको बहुत बड़े अपॉर्चुनिटी नजर आ रहे हैं आने वाले दो से तीन सालों में। और उन्होंने ये भी मेंशन किया कि भाई आईटी हार्डवेयर में उनको 10 बिलियन के अपॉर्चुनिटी नजर आ रहे हैं सिर्फ और सिर्फ इंडिया से, और जिनमें कंपनी के जो ग्रोथ रेट रहने वाले हैं आने वाले टाइम में 35 से लेकर 40% के वो एनुअली इजीली ग्रोथ दिखा सकता है। और उसी के साथ उनमें से 20 से लेकर 25% के इनकम वो एक्सपोर्ट के जरिए आपको जनरेट करते हुए देखने को मिल सकता है आने वाले नेक्स्ट फाइव ईयर तक। मतलब इतना तो कंफर्म है आने वाले तीन से पांच साल तक 2030 तक कंपनी की जो ग्रोथ रहने वाले है वो इसी प्रकार से रहने वाले हैं। तो अगर ऑब्वियसली आपने जो अभी तक अभी तक जो आपने ग्रोथ दिखा है जिसके चलते स्टॉक पांच साल में इतना पंद्रह पंद्रह गुना कंपनी बड़ी बनी है, और यहां से भी कंपनी अगर इसी प्रकार से ग्रोथ दिखाए तो ऑब्वियसली स्टॉक प्राइस यहां से भी आपको ऐसे ही परफॉर्मेंस करते हुए देखने को मिल सकता है। ये तो पहला पॉइंट के स्टॉक में एक तरफा लगातार तेजी की ओर है। दूसरा पॉइंट की बात करें, क्या ये अब ये स्टॉक 8000 के बाद नियर बाय 8000 के आसपास टच किया है, तो क्या अब ये स्टॉक 9000, क्या ये स्टॉक फिर से पांच डिजिट में क्या हमें जाते देखने को मिल सकता है? तो डेफिनेटली मिल सकता है। और ये कोई मैं पहली बार नहीं बोल रहा हूँ, जब स्टॉक 50% डाउन था तब भी मैंने सेम चीजें कहा था कि ये स्टॉक इतना पोटेंशियल है कि ये स्टॉक आज जो 2800 में बाय करेगा कुछ साल बाद देखोगे स्टॉक फिर से बाईस हजार तक भी आपको जाते हुए देखने को मिल सकता है। और उसके पीछे एक ही रीजन है, मैं कोई रैंडमली आपको बोल नहीं रहा हूँ कि बिजनेस अगर मैनेजमेंट के साथ ऐसे ग्रोथ रहा कि जैसे मैनेजमेंट ने कहा कि आने वाले तीन से पांच साल तक हमारी ग्रोथ 35% से 40% से ग्रो होने वाले हैं, अगर वाकई ऐसे ग्रो होने लगा और जो मोबाइल सेगमेंट है अगर वो इसी प्रकार से ग्रो करता रहा तो डिफरेंट मतलब कोई फर्क नहीं पड़ता, ये आठ हजार के स्टॉक आपके लगता है। अगर कंपनी के सेल्स पांच साल में अगर ऐसा ग्रो करता रहा फोर्टी परसेंट से तो स्टॉक प्राइस पांच साल बाद ये आठ हजार पे रहेंगे? अरे बिल्कुल भी नहीं है। आठ हजार का स्टॉक आपको चौबीस हजार पे भी जाते देखने को मिल सकता है अगर कंपनी ऐसे ग्रोथ दिखाता रहा तो। तो कंपनी बहुत सॉलिड है और अभी तक कमाल के परफॉर्मेंस बना के दिया और आगे भी ऐसे ही दे, दे सकता है अगर कंपनी की बिजनेस इसी प्रकार से ग्रो होता रहा तो। तो कोई अगर ये सोच रहा है कि भाई ये इसका टॉप है तो कोई टॉप वॉप नहीं होता, मैं यहाँ पे भी बोल चुका था और आज यहाँ पे भी बोल रहा हूँ। हो सकता है कि अभी फिलहाल के लिए टॉप बने शॉर्ट टाइम के लिए कि नंबर अच्छे ना आए तो आठ हजार का टॉप बने, आप इतना प्रॉफिट बना के दिया पंद्रह सौ परसेंट। स्टॉक गिरावट आए जो कि यहाँ पे आया था दस परसेंट बीस परसेंट, जिस प्रकार के नंबर रहेगा, जिस प्रकार के मैनेजमेंट के कमेंट्री रहेगा। बट लंबी अवधि की बात करें, अगर लंबी अवधि में अच्छा करेगा कंपनी अगेन कम बैक होगा और अगेन फिर दस हजार, बारह, पंद्रह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, पच्चीस इस प्रकार से स्टॉक ग्रो करते रहेगा। जब तक कंपनी के बिजनेस ग्रो होता रहेगा तब तक स्टॉक भी आपको ऐसे ही परफॉर्मेंस करते हुए देखने को मिल जाएगा। बट ये उनके लिए है जिन्होंने ऑलरेडी जब जब कवर किया था तब तब जिन्होंने हिम्मत जुटा के स्टडी करके फ्रेश बाइंग किया होगा उनके लिए अच्छी बात है। बट जिन्होंने अभी तक बाय नहीं किया उनके लिए क्या, तो ये चीजें जब ये स्टॉक सात हजार सात हजार को टच किया था तब भी कहा था और आज तो आठ हजार को टच किया, आज भी मैं बोल रहा हूँ शॉर्ट टाइम में ये इसके टॉप कितना है ये किसी को नहीं पता। हो सकता है ये टॉप हो और कल से स्टॉक में गिरावट आए, ये किसी को नहीं पता। हो सकता है कल ये आठ हज़ार को ब्रेक करके साढ़े आठ हज़ार, नौ हज़ार का टारगेट या नंबर आने से पहले दस हज़ार को भी टच कर सकता है, ये भी किसी को नहीं पता। बट कोई फ्रेश बाय करने के बारे में सोच रहा है तो आपके पास प्रॉपर लॉजिक होना चाहिए। यहाँ पे लॉजिक था कि स्टॉक डिस्काउंट में मिल रहा है, एक नॉर्मल गिरावट के चलते स्टॉक गिरा है तो भाई एक बहुत बड़ा लॉजिक था, तो बिजनेस बाय करके हम चल सकते हैं, एवरेज करके चल सकते हैं। बट यहाँ पे आपके पास कोई लॉजिक नहीं है, तो इसलिए लॉजिक आ रहा है क्वार्टर फोर के नंबर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, क्योंकि स्टॉक 135 के पी बन चुका है। तो 135 के पी, 140 के पी, 200 के पी, उसके ऊपर मैं फोकस रखता ही नहीं हूँ, और कोई रखता होगा, मैं तो बिल्कुल नहीं रखता। मैं सिर्फ कंपनी के इनकम को फोकस रखता हूँ। अगर मान लो नेक्स्ट कंपनी की ग्रोथ इस प्रकार से रहता है, ये जो ग्रोथ रहा कंपनी को ऐसे ग्रोथ बना रहता है, तो स्टॉक और भागेगा, 160 के पी बन जाएगा, 180 के पी बन जाएगा, 200 के पी बन जाएगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आपको ग्रोथ लगातार होना चाहिए। अगर कंपनी मान लो इनकम खराब दिखा दे तो भाई इतना कमाल के स्टॉक की पी है, वैल्यूएशन उसको मेंटेन नहीं रख पाएगा, तो जिन्होंने भी अच्छा खासा प्रॉफिट कमाया शॉर्ट टाइम में, लॉन्ग टाइम में, वो अच्छे खासा प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। और ऐसा गिरावट जो हमने यहाँ पे देखा था, यहाँ पे देखा था, इस प्रकार के छोटे मोटे गिरावट भी आ सकते हैं। तो इसलिए मैं आपको पहले बोलना चाहूंगा, कोई अगर फ्रेश एंट्री लेने के बारे में सोच रहा है और वो इसलिए सोच रहा है क्योंकि भाई डिक्सॉन टेक्नोलॉजी में डेली बेसिस पे जा रहा है तो ये स्टॉक अच्छा है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हर स्टॉक एक दिन आता है, मैं अच्छे स्टॉक की बात कर रहा हूँ। तो अगर आपको जाना है थोड़े पेशेंस दिखा दो, क्यू फोर के नंबर वेट कर लो, अगर नंबर अच्छा आ जाए, आपको नंबर वाकई अच्छे लगे तो आप टॉप भी बाय करके चल सकते हो। मान लो नंबर खराब आते हैं और मैनेजमेंट के गाइडेंस भी खराब आते हैं, तो इजीली स्टॉक पंद्रह बीस परसेंट का आपको आराम से गिरावट दिखा देगा और छह हजार तक भी स्टॉक शॉर्ट टाइम में आ सकता है। तब आराम से उस डिस्काउंट में आप अपना पार्टिसिपेट कर सकते हो। कोई भागे नहीं जा रहा है, बाजार है, हमेशा मौका देता रहेगा। यहाँ पे भी दिया था, यहाँ पे भी दिया था, यहाँ पे भी दिया था और आगे भी देने वाले हैं। तो अगर आपके पास है बिंदास एंजॉय कर सकते हो, मतलब बिंदास लंबी अवधि के लिए बने रह सकते हो। अगर आपके पास है नहीं तो सेम लॉजिक होना चाहिए आपके पास बाय करने के लिए, तो क्यू फोर के नंबर को आने दो, नंबर को देख लो, उसके अकॉर्डिंगली आप अपना डिसीजन आप ले सकते हो। देन दूसरा स्टॉक की बात करें तो और एक कमाल की कंपनी तो Polycab India limited. So Polycab की बात करें तो ये भी डेली बेसिस पे भले छोटे मोटे क्यों ना हो, मतलब एक, एक, एक अच्छे प्रॉफिट दे रहा है। आज के दिन भी नियर बाय एक सौ एक परसेंट, पांच दिन में पांच सौ पांच परसेंट, महीने भर में आठ सौ आठ परसेंट और सिक्स मंथ की बात करें आज भी तीन सौ तीन परसेंट डाउन है। टॉप लेवल से आठ से लेकर साढ़े आठ परसेंट, मतलब नौ परसेंट मान लो। पर जो रिकवरी दिखा है, मतलब जिन्होंने भी हिम्मत जुटा के बाय किया होगा वो तो मतलब आज तो बहुत कमाल के खुश है, मतलब बहुत कमाल के प्रॉफिट में थर्टी फोर्टी परसेंट तो इजीली बन चुका है। सिर्फ ग्यारह जनवरी को ये रिपोर्ट निकल गया था, उसके बाद स्टॉक बाईस परसेंट गिरा और उस लेवल पर जब जिसने भी हिम्मत जुटा के बाय किया होगा आज ग्यारह जनवरी से लेके आज फिर फेब और मार्च, अभी अप्रैल स्टार्ट होने वाले, मान लो तीन मंथ, तीन मंथ में बहुत कमाल की रिकवरी दिखा और एक ऐसा स्टॉक बन चुका है जो कि ऐसे रिपोर्ट आने के बाद इतनी जल्दी रिकवर हुआ। बाकी आप किसी भी स्टॉक को उठा के देख लो, उन्होंने रिकवर करने के लिए बहुत ज्यादा थोड़ा बहुत टाइम भी लगाया है। पर अच्छी बात है कि जो अच्छी कंपनी होते हैं फंडामेंटली वो बहुत जल्दी रिकवरी कर लेते हैं। सो अगर हम पॉलीकैब की बात तो मैं ऑलरेडी आपको बोल चुका हूँ कि भाई ये कंपनी दमदार है। आज भी मैं आपको ये स्टेटमेंट पहले दे रहा हूँ, कोई नहीं, किसी को नहीं पता, क्योंकि अभी भी जो सर्च इनके फिफ्टी लोकेशन में कंडक्ट किए गए थे अभी भी वो जारी है, क्योंकि मैनेजमेंट ने खुद एक्सचेंज को ये रिप्लाई दिया था कि अभी भी सर्च हमारे ऊपर आए थे, अभी भी वो जारी है, तो हो सकता है वो लंबे प्रोसेस रहता है कि कुछ निकल के आ जाए, मान लो तो स्टॉक फिर से गिरेगा। ये मैं आज ही आपको बोल के जा रहा हूँ। हाँ, मान लो अगर कुछ नहीं निकलता है तो स्टॉक ने ऑलरेडी बहुत रिकवर कर लिया, 5200 पे है तो वह भी 5700 के तो टॉप लेवल है और 500 पॉइंट की है, तो धीमे धीमे शायद से इस लेवल को भी ब्रेक करके बिना रिपोर्ट आए हुए स्टॉक अपना ऑल टाइम हाई भी अचीव कर सकता है। और ऑल टाइम अगर अचीव कर लिया, अपने पुराने लेवल को अगर ब्रेकआउट दे दिया, तो फिर बड़े इन्वेस्टर भी और मतलब ऑलरेडी बड़े इन्वेस्टर बाई किया तभी तो स्टॉक ने इतना रिकवर किया, शायद से और भी बाइंग आ सकता है कि चलो भाई स्टॉक ने तो ऑल टाइम दिखा दी, अब सारी चीजें नॉर्मल हो चुके हैं। जो आईटी डिपार्टमेंट के एलिगेशन लगे थे वो नेगेटिव थे, फेक थे। अब अगर फेक थे तभी तो उसने ऑल टाइम हाई अचीव किया, जहाँ से गिरा था उस लेवल को रिकवर कर लिया, अब बिंदास और बाय करके चलो, तो स्टॉक में और भी रैली आ सकता है। बट ये उनके लिए है जिन्होंने लोअर लेवल पे हिम्मत जुटा के बाय किया। बट जो फ्रेश बाइंग करने के बारे में सोच रहे हैं उनके लिए भी मेरा सेम स्टेटमेंट रहेगा जो मैंने dixon Technology में दिया। देखो पैसे आपके हैं, आप कभी भी बाय कर सकते हो, बट प्रॉब्लम ये आता है हम बाय करते हैं टॉप पे, उसके बाद जब स्टॉक गिरता है 15-20%, फिर हम बोलते हैं हम तो भाई फंस चुके हैं, मार्केट ये है वो है। अरे ऐसा कुछ भी नहीं है, लॉजिक के साथ बाय करोगे ना तो बहुत शॉर्ट टाइम में आप अच्छे रिटर्न कमा सकते हो जिन्होंने यहाँ पे कमाए। तो सेम चीजें स्टॉक नियर बाय टॉप के आसपास है, इसकी भी क्वार्टर फोर के नंबर आने तो क्वार्टर फोर के नंबर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, क्योंकि उसमें आपको सिर्फ नंबर के साथ साथ मैनेजमेंट के कमेंट्री भी देखने को मिलेगा कि भाई आने वाले टाइम में उनकी ग्रोथ कैसे रहने वाले, और जो आईटी डिपार्टमेंट के सर्च कंडक्ट हुआ था उससे रिलेटेड क्या पता मैनेजमेंट कुछ बोल दे तो फिर स्टॉक में और भी हलचल आ सकता है। तो इसलिए नंबर को देख लो, उसके बाद आराम से सेफली आप अपना डिसीजन ले सकते हो। आखिरी स्टॉक की बात करें तो Kpit Technology आज के दिन इसमें भी एक बहुत अच्छे खासे तेजी देखने को मिला था, रफली 101% की, बट शुरुआत में तेजी 4 से लेकर 5% तक देखने को मिला था, मतलब 1550 के ऊपर भी स्टॉक गए थे, बट एक हार्डर लेवल है तो उस लेवल को सस्टेन नहीं कर पाए, तो फिर से स्टॉक में एक प्रेशर देखने को मिला। बाकी आठ पांच दिनों की बात करें तो नियर बाई नौ, और जो स्टॉक बीच में गिरा था 1400 को भी ब्रेक कर दिया था, अब स्टॉक ने एक शॉर्ट टाइम में कमाल की रिकवरी दिखा, और ये भी एक कमाल की कंपनी है, बहुत ही रेयर गिरावट दिखा, आज भी डाउन है बट गिरने के बाद तुरंत रिकवरी आ जाता है। तो रीजन इतने हैं कि बिजनेस बहुत कमाल की है और कंसिस्टेंसी वाली है, मतलब हर क्वार्टरली बेसिस पे क्वार्टरली बेसिस पे कंपनी अच्छी ग्रोथ दिखाते हैं, जिसके चलते इतने कमाल के रिटर्न देने के बाद भी पांच साल में तेरह सौ तेरह सौ परसेंट अब भी उस प्रकार के अभी तक यहाँ पे जो गिरावट आया था उसके बाद अभी तक एक तरफा तेजी हमने देखा, छोटे मोटे गिरावट आए दस परसेंट बारह परसेंट के, बट अभी तक बड़े करेक्शन आए नहीं। तो जब बीच में अभी एक टाइम पे स्टॉक बीस बाईस परसेंट गिरा था तब भी मैंने कवर किया था, तो जिन्होंने उठाया उनके लिए ठीक है, जिन्होंने अभी तक बाई नहीं किया सोच रहा है तो फिलहाल दोस्तों नंबर जब डिक्लेयर कर ही दिया 29 अप्रैल को, इसी मंथ को, और 27 डेज बाद नंबर आने वाला है, तो तब तक रुक जाओ, नंबर को आ जाने दो, क्योंकि आपको पता है ये नंबर, इसके नंबर क्रूशियल क्यों रहता है, क्योंकि उनके ऊपर ब्रोकरेज हाउस का बहुत बड़ा फोकस रहता है कि एक बार नंबर खराब आए तो हायर वैल्यूएशन बोल के स्टॉक को डाउनग्रेड कर दो, और वो लोग जिन उन रिपोर्ट को मानता है उस ब्रोकरेज हाउस को जो भी मानता है वो और सेल अप करेगा तो स्टॉक में ऐसे गिरावट भी आ सकता है। तो इसलिए और 20-25 दिन बाद नंबर आने वाला, कोई फर्क नहीं पड़ता, 20-25 दिन में ऐसे नहीं होगा 1500 के स्टॉक सीधा 15,000 बन जाएगा। थोड़ा पेशेंस दिखा दो, नंबर अगर अच्छे ना आ जाए, हो सकता है जिस स्टॉक आज, आज आप 1500 पे खरीदने के बारे में सोच रहे हो यही स्टॉक आपको 1200 पे भी मिल सकता है। तो इसलिए पेशेंस दिखाओ, नंबर तक रुक जाओ, नंबर अगर अच्छा आ जाए, नंबर को देख लो, उसके अकॉर्डिंगली आप अपना सेफ्टी डिसीजन ले सकते हो।